अस्सलाम वालेकुम, आप सब कैसे हैं? मैं लेकर आई हूँ आपके लिए न्यू फ़्रॉक। ये कम कपड़े में किस तरीके से हम डिज़ाइनिंग करेंगे। ये कपड़ा जो है मेरे पास बड़े भर का टू मीटर से थोड़ा सा ज़्यादा था बस। तो इसके अंदर मुझको एयरलाइन फ़्रॉक बनानी थी क्योंकि नीड है कि फ़्रॉक बने। तो मैंने किस तरीके से, पर पहले मैंने घेर निकाल रही हूँ फ़्रॉक का, जिसके अंदर मैंने फोर्टी इंच इसकी बॉडी साइज़ रखूँगी। उसके बाद मैंने घेर रखा है। देखिए मैंने किस तरीके से इसका और रैप निकाला, फिफ्टीन इंच ऊपर से रख के टॉप पे से और राउंड करके मैंने इसी तरीके से मैंने फिर जब इसकी टॉप की कटिंग कर ली तो मैं इसकी लेंथ को कट करती हुई जा रही हूँ कि किस तरीके से मैं इसको कट कर रही हूँ ट्वेंटी एट पे। तो ये तैयार आई आई हो गई थी मेरे पास फोर्टी टू इंच पूरी फ्रॉक इसकी तैयार आई है मेरे पास। इसमें कम कपड़ा था और इस तरीके से देखें ऊपर से नापते जाएं और एक बराबर रखें आपके तो घेर आपका बिल्कुल एक जैसा बराबर आएगा। इंची टेप आपने टॉप पे रखा हुआ ही है और ट्वेंटी एट की मैं लेंथ ली है मैंने इसकी नीचे से, क्योंकि अभी इसमें बॉडी साइज़ निकालना है मुझको, इसमें से मुझे स्लीव्स का निकालना है। और ये कपड़ा काफ़ी ओरेब हो रहा था, तो इस चक्कर में भी ना इसकी ओरेब को सीधा करने के लिए कपड़े की, तो इसमें कट में भी काफ़ी कट में कपड़ा चला गया था इसमें। तो और किस तरीके से मैं इसके अंदर डिज़ाइनिंग करूँगी कम कपड़े के अंदर बेहतरीन डिज़ाइनिंग। आप इसको फ़्रॉक को आप खुद देखें, आप सीखें। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो मुझे लाइक और शेयर करें। मेरा facebook अकाउंट है और instagram अकाउंट हो, उसको भी फॉलो करें। मेरी वीडियो पे अगर आप नए हैं तो उसको प्लीज़ Subscribe कर दें। मेरी आने वाली वीडियो बहुत आपको पसंद आएंगी। देखिए किस तरीके से मैंने इसकी बॉडी मैंने नीचे का घेर निकाल लिया और अच्छा खासा ये घेर बना है इसके अंदर। और इस वक्त मैं बॉडी कट कर रही हूँ। बॉडी का जो मेरा इसमें बॉडी है, ये जो मेरा नाप है इस वक्त जो मेरे पास नाप था तो उस नाप से मैं इसको कर रही हूँ। ये वैसे स्मॉल साइज़ के एटीन इसके चेस्ट हैं, शोल्डर सेवन हाफ है तो और बॉडी का जो साइज़ है ये फोर्टीन इंच है। तो मैं इसके अंदर वन इंच इसके अंदर बढ़ता हुआ रख रही हूँ जो मेरी कटिंग में और stitching के लिए। इस तरीके से मैं ये बॉडी इसमें से निकाल लूँगी बचे हुए कपड़े में से, क्योंकि हमारे पास कम कपड़ा है तो हम इसको एक एक करके किस तरीके से निकालेंगे।
और हमने इस तरीके से इस बॉडी साइज़ निकाल ली है, फ्रंट बैक दोनों बॉडी इसमें से मैं निकाल लूँगी। इस तरीके से फ्रंट बैक बॉडी रख कर मैंने इसके अंदर से कपड़े में से निकाल ली। ये कि कम कपड़ा और हमें डिज़ाइनिंग भी पूरी चाहिए तो किस तरीके से करें। और ये देखें मैंने जो ऊपर से टॉप काटा था, मैं उसका इसलिए ये बता रही हूँ कि मैंने इस टॉप को ही डिज़ाइनिंग में यूज़ कर रही थी। तो मैंने ये देखें इस तरीका आयरन का इसका फ़िटिंग का निशान लगाया कि मेरी फ़िटिंग कहाँ पर है। और ये मेरी घेर में से ऊपर से निकला था कपड़ा, मैं इसी की ही डिज़ाइनिंग करूँगी कि किस तरीके से देखें मैं इसकी डिज़ाइनिंग और प्लेट्स डालूँगी। कोई और कपड़ा नहीं कि मुझे और कपड़ा चाहिए, ये मुझे डिज़ाइनिंग के लिए चाहिए, इसी कपड़े के अंदर मैं इसकी डिज़ाइनिंग करूँगी। ये मैंने फ़िटिंग का निशान आपको दिख रहा होगा, मैंने कम फ़िटिंग का निशान इसमें लगाना है। आपकी जो फ़िटिंग है जहाँ पे आपको सिलाई लगानी है, क्योंकि फिर हमारी कपड़ा कोई बाहर ना निकले। ये मैंने वन वन इंच के नीचे से इसकी एक एक प्लेट मैंने रख बनाई। वन इंच नीचे से मैंने वन से वन इन हाफ इंच इसकी मैंने प्लेट ली थी और उसको आयरन की मदद से ऊपर की तरफ ली। और ऊपर से ये कि जितनी भी आ रही हो आपकी हाफ इंच आ रही है, उससे कम आ रही है, इस तरीके से हम इसको डिज़ाइनिंग को बनाते गए। देखिए मैंने मैं इसके अंदर ये कि तीन प्लेटें डालूँगी और ना ये बहुत अच्छे से ये बन जाएंगी। और ये मैं इस तरीके से इसको प्लेट्स को इधर रखा और ये बहुत प्यारी और यूनिक सा स्टाइल है कि आप ये सोचेंगे ये बना कैसे, ये ये हमने पट्टियाँ रखी कैसे। अब हमारे पास आपके पास कपड़ा कम है और डिज़ाइनिंग भी करनी है। इस तरीके से ये मैंने और ये भी कपड़ा है ये, और ये प्लेट्स मैंने इसमें लगाई हैं। इसकी स्लीव्स की भी वीडियो मैं डालूँगी क्योंकि ये इसमें वीडियो बहुत लंबी हो रही थी। अब इसके अंदर मैंने इसकी कटिंग के साथ आपको डिज़ाइनिंग भी बता रही थी और इसकी ये है कि फिर मैं इसकी स्टिचिंग भी इसी में ही बता रही हूँ, तो वीडियो बहुत ज़्यादा लॉन्ग हो रही थी। तो स्लीव्स की वीडियो मैं इसकी नेक्स्ट अपलोड करूँगी। और देखें एक और साइड पे भी हम जो दूसरी साइड पे देखें इस तरीके निशान की वजह से हम इसका सेंटर जिस तरीके से रखा है और हम इस तरीके से सामने की तरह इसको तैयार कर लेंगे। सबको पिन अप कर लिया और ये दोनों हमारे पीस इस तरीके से तैयार हो गए। बाकी ये कि हम इसकी जितने भी हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है हम इसको कट कर लेंगे। ये वो डिज़ाइनिंग है जो पेपर पे डिज़ाइनिंग करके फिर कटिंग करके, वो भी बहुत ज़्यादा लॉन्ग होते हैं और सब इस पे।
इस तरीके से आप करते हुए इसको कट कर लें। सारे नीट कर लिया हमने, जितनी भी था हमने इसको ट्रिम कर दिया। हमारा जितना भी एक्स्ट्रा निकल रहा है ये हमने बॉडी साइज़ पे रखते हुए। अब इसके अंदर हमने ना लाइनिंग यूज़ कर रहे हैं, सिर्फ हम एक कपड़े पे बना रहे हैं कम बजट में। कम बजट में आपके ड्रेसिंग भी हो, अच्छी भी लगे, आप पहन भी सकें तो बहुत अच्छा सा स्टाइलिश सी लगे, तो आप कुछ इस तरीके से भी बना सकते हैं। ना हम इसके अंदर लेस यूज़ कर रहे हैं, ना ही हम इसके अंदर हमारी लाइनिंग है, और हम इसके अंदर डिज़ाइनिंग भी चाहिए। और ये कि नेक बना लिया फिर हमारे को और कोई डिज़ाइन नहीं बना रहे, तो इस तरीके से आप ये बना सकते हैं। बहुत प्यारा लगता है, बहुत अच्छे लगते हैं ऐसे बनाते हुए। और इसको आप कट कर लें जितना भी आपके एक्स्ट्रा है। देखें आप, ये मैंने कटिंग करी, आपको इसको मैं दिखा रही हूँ कि किस तरीके से मैंने इसकी कटिंग करी और ये फिक्स हो गया। बहुत ज़बरदस्त लगता है ये डिज़ाइनिंग अगर आप करें नॉर्मली बच्चों की फ़्रॉकों पे इस तरीके से। ये प्लेट्स डाली हैं मैंने। अब मैं इन प्लेट्स को किस तरीके से स्टिच करूँगी, मैं इनको ऐसे ही नहीं छोड़ूंगी, मैं इनको स्टिच करूँगी ताकि ये मेरा फ़िक्स हो जाए। ये मेरे निशान लग चुके हैं, पर आप कपड़ा चूज़ करें कि आप बना किस पे रहे हैं। ये शॉर्ट सिल्क पे नहीं बनाने, आप लोग शॉर्ट सिल्क पे नहीं बनाएं ताकि उसके अंदर तो ये फिर रुकेगा भी नहीं, कपड़ा नहीं संभलेगा, क्योंकि ये डिज़ाइनिंग हमेशा कपड़े के हिसाब से बनाई जाती। ये साटन का कपड़ा है जो मैं इसके ऊपर बना रही हूँ, ये थोड़ा थिक कपड़ा है। और ये देखें मेरे निशान हैं आयरन के मौजूद, और वैसे उससे मैं वन बूट से हटाते हुए मैं इसकी स्टिचिंग कर लूँगी। और हमने तो वैसे भी हमारे निशान आए हुए आयरन के, तो मैंने इनको पिनअप्स को खोला है और वन बाय वन मैंने पहले फर्स्ट कली की इसकी जो हमारी प्लेट आई थी उसकी सिलाई लगाई, और ये सेकंड हमारी आयरन से बिल्कुल फिक्स हुआ हुआ था हमारा कपड़ा। इसको मैं देखें मैंने सिर्फ आयरन का निशान को हटाकर उसको एक बूट से मैंने हटाया हुआ, क्योंकि अब मेरी प्लेट ही फील हो, इसलिए मैं इसकी ऐसी स्टिचिंग कर रही हूँ। ऐसे पकड़ते हैं बिल्कुल सॉफ्ट हैंड से, बिल्कुल लाइटली हैंड से आप इसको बनाते जाएं। ये बहुत ज़बरदस्त लगता है पहनने में, लड़कियां पहनती हैं, बच्चियां पहनती हैं ये डिज़ाइनिंग। और इसके अंदर फिर मैं नेक भी जो है वी नेक यूज़ करूँगी, जो आजकल बहुत चल चल रहा है, बहुत सालों से चल रहा है, पर ट्रेंड है उसका ख़त्म नहीं हुआ है। बहुत अच्छा लगता है उसको पहनने में, स्मार्ट लगते हैं। और जिस कपड़े में भी बनाए, जिस ड्रेसिंग में भी वो बनाए, वो नेक बहुत सूट करते हैं, उसको बहुत तरीक़ों से बना सकते हैं उस नेक को। ये देखें आप, इस तरीके से वन बाय वन मैंने आपके सामने इसको बिल्कुल डिटेल से इसकी मैंने आपको वीडियो बनाई है कि किस तरीके से मैं इसकी इसको आ, आ, बना रही हूँ। और ये देखें आप, ये हमारी पूरी प्लेटें बैठ गई, मैंने आपको बिल्कुल इसको फाइन देखें, ये हमारी स्टिचिंग से बैठ गई है। और हम ये पिने निकाल सकते हैं आराम से, ये ऐसी इजीली रहेंगी। दोनों साइड की मैंने इसी तरीके से तैयार कर लिया था। ये मैं आपको खोल खोल के दिखा रही हूँ कि देखें आपको स्टिचिंग भी हुई है, फिक्स फिक्स भी है और ये आपके ऊपर बहुत ज़बरदस्त लगता है पहनने में। ये मैंने वी नेक लिया था, थ्री इंच इसकी चौड़ाई ली थी, इसकी जो लेंथ ली है मैंने वो एट इंच ली है और इसकी जो मैंने पट्टी तैयार करी थी वो एक इंच की है। तो एक इंच से मैंने सेंटर इसका लगाया है। देखें ये एक इंच का एक इंच का सेंटर है। तो मैं ये इसको देखें आपको डेमो करके बता रही हूँ। हाफ इंच की मैंने बीच की कटिंग करी है। आप चाहे वो कटिंग कितनी लंबी ले रही हैं, फिर हम पट्टी उसी हिसाब से ही उसकी बना लेंगे। ये मैंने पूरी पट्टी जो है बॉडी के साइज़ की बनाई है, उसको फिर मैंने इसको नाप कर लिया था और इस तरीके से मैं इसको फिक्स कर दूँगी। ये मेरी पूरी पट्टी मैंने वन इंच की इसकी तैयार करी हुई है, इसको मैं इस तरीके से पलटावा पट्टी की तरह लगाऊंगी। और ये देखें, और ये वी नेक इस तरीके से बनता हुआ नीचे की साइड पे आएगा। मैंने जहाँ तक कि इसको लॉक करना है वहाँ तक कि मैंने इसकी कटिंग करी है और बाकी मैं इसको सीधा ले जाऊँगी। ये मैंने इसको आप अपने वी का मैं अगर फ़िक्स नाप बताती हूँ तो आपके छोटे जाएगा। हमेशा आप जब इसको नेक को कट करें, वी आप बनाएं, फिर आप अपनी पट्टी उसी साइज़ से आपको कितनी बढ़ती हुई रखनी है, कितनी रखनी है, आप उसको रखें। ये मैंने नेक इसमें कट करा है तो ये मेरी तकरीबन जो बनी थी पट्टी सत्ताईस इंच की, तो ये मेरी सत्ताईस इंच की पट्टी थी, ट्वेंटी सेवन इंच की ये पट्टी तैयार करी थी। शोल्डर जॉइन करके आराम से आप इसको लगा सकते हैं।
ये देखें किस तरीके से भी मैं इसकी कट कर रही हूँ। इसका मैंने कट का निशान लगाऊंगी और इसको मैं इसे पलटावे की पट्टी मैं इस तरीके से पलटूँगी। बहुत प्यारा लगता है ये नेक। आप हर ड्रेस पे बना सकते हो, कुर्ती नेक पे। ये काफ़ी आपने बनाया भी होगा, आपके ड्रेसेस में भी होगा, आप ख़ुद भी बनाते होंगे और काफ़ी आपने देखा भी होगा। बहुत सी इसके ऊपर लोगों ने वीडियोस बनाई हुई हैं, अपनी हर तरह से लगाते हैं। मैं भी आपको इसमें बताऊंगी कि किस तरीके से लगाते हैं। मैं इसको पल पलटने के तौर पर लगाऊंगी कि एक तरफ से मैं सिलाई लगाऊंगी, सेकंड टर्न इसका मैं इसको टर्न करूँगी। और ये कटिंग इसकी बिल्कुल परफेक्ट हो ना तो इसको आयरन की भी ज़रूरत नहीं होती, ये ऐसे ही बैठ जाता है गला। मैं इसको आपको तैयार करके इसको मैं बताऊंगी कि किस तरीके से देखें मैं इसको बगैर टर्न करे, बगैर प्रेस करे भी इसको किस तरीके से बिठा सकते हैं। ये देखें अब जितना हमारी अंदर का हमने एक्स्ट्रा कपड़ा लिया हुआ है उसी हिसाब से हम इसकी कट stitching करते जाएंगे। तो फिर इस तरीके से करते हुए और इस तरीके से देखें मैंने सिलाई करती जा रही हूँ बिल्कुल सॉफ्ट हैंड से, क्योंकि इसमें मैंने कपड़ा कट करा हुआ है वी में भी, ये शेप में।
अब ये देखें आप।
बस आप इसको सॉफ्ट हैंड से आप इसको लगा लगाते रहें stitching. जिस तरीके से नेक पर है आप पर ये कि कपड़े को खींचे नहीं, एक जैसा हाथ रखें। देखें मैंने इसको कट करा है जहाँ पर ये मेरे नेक पे ऊपर बैक शर्ट के नेक पे जब मेरी सिलाई जा रही है, ताकि ये मेरा बाद में खींचे नहीं। इसको कट लगा लें आप। तो और ये देखें मैंने इस तरीके से इसकी सिलाई करती चली जा रही हूँ। बहुत इजी नेक है, बहुत प्यारा लगता है इसको नेक में ये बना हुआ। और ये कफ वाली इसके साथ स्लीव्स हों, इस वक्त बहुत ज़्यादा है और जब हमारा विंटर चल रहा है तो ये बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। मल्टी वैसे भी ये मल्टी कलर में ये फ़्रॉक है, बहुत खूबसूरत लग रही है ऑरेंज कलर के शेड में ये। और देखिए मेरे को बिल्कुल लाइट से आप सिलाई जैसे आपकी उतर रही है तो बिल्कुल लाइट हैंड से रखें आप, ताकि आपका गला आगे पीछे ना हो। बिल्कुल देखें मैं बिल्कुल आपको मैंने इसके अंदर मैंने इसको मतलब स्पीड नहीं करा हुआ, इसीलिए मैं आपको डिटेल के साथ इसको लाइट वीडियोस के अंदर से चल रही है जैसे मैंने सिया है बिल्कुल ही प्रोफेशनल भी सीते हुए भी हम भी काफ़ी चीज़ में काफ़ी कपड़ों में बड़ा एहतियात से सीते हैं कि ताकि हमसे नेक ना ख़राब हो जाए। ख़ास तौर पर इस टाइप के कपड़ों जिनमें से धागे निकल रहे हों और कुछ इस तरीके से हो कि हमारे साइड पे आड़ा आ रहा हो, तो बड़ा लाइट हैंड से सी रहे होते हैं, जल्दबाजी से कोई काम नहीं लेते ताकि ये हमारा परफेक्ट बैठ जाए। आप खुद देखें मैं नॉर्मली इसको बिल्कुल लाइट हैंड से स्टिच कर रही थी।
ये नहीं कि मैंने तेज़ी में निकाली। तो इस तरीके से स्पीड से चला रही हूँ मशीन को, बिल्कुल सॉफ्ट हैंड से मैंने इसको काम करा है। और ये देखें मैंने इस तरीके से इसको टर्न करा है। आप इसकी फिनिशिंग देखें, आप किस तरीके से फिनिशिंग में आया है। और ये इस तरीके से हमने इसको बिठाया है और अब इसकी स्टिचिंग हम ऊपर से इसकी करते जाएंगे। आपने बस इसमें कपड़ा नहीं खींचना है, आपने बस इसका ये ख्याल करना है कि इसमें कपड़ा नहीं खींचना है और आपका जिस मूव पे है बस उसी मूव में आपने लाइट हैंड से इसकी स्टिचिंग करते जाएं। इसको ये कि धागे निकल रहे हैं जो भी है, आप इधर इसको फिंगर से अंदर करते रहें। बहुत अच्छा लगता है, बहुत प्यारा लगता है। आप देखें मैंने कितनी बिल्कुल इसको आपको बताने के लिए बिल्कुल वीडियो में अब मैं किस तरीके से इसको स्टिच कर रही हूँ तफसील से, कि आपको अच्छे से समझ में आए कि किस तरीके से हम स्टिच कर रहे हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो उसको प्लीज़ लाइक और शेयर कर दें। मेरी वीडियो पे अगर नहीं हुए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे facebook अकाउंट है उसको फॉलो करें। इस तरीके से मैंने देखें इसको कट करा है। अब इधर से मैं जो है ना एक्स्ट्रा कपड़ा निकाल दूँगी, इसलिए मैं इसको आपको नेक बनाते हुए इसको बिल्कुल जैसे मैंने बस स्टिचिंग करी है ना, ना मैंने इसको आपके लिए इसको कट नहीं करा है और ना ही मैंने इसको ये करा है कि किस तरीके से हम इसकी स्टिचिंग कर रहे हैं।
बिल्कुल आपने ये देखे, मैंने इसके बस फालतू कपड़ा निकाला है और कि ज़्यादा मोटा भी हो जाएगा, फिर वहाँ से इसको करना भी मुश्किल हो जाता है। तो वैसे तो इतना नहीं होता, पर यह है कि जो न्यू सीने वाले हैं उनके लिए ज़्यादा हो जाता है। तो मैंने वहाँ से जो एक्स्ट्रा मेरा कपड़ा था मैंने उसको वहाँ से कट कर लिया। भैया मैंने इसको बॉडी की बिल्कुल लास्ट में इसकी सिलाई इधर से निकाल दी। ये देखिए हमने किस तरीके से इधर से तावीज़ पट्टी। अब मेरे को देखें, मैंने इसको आपको इधर दिखाने के लिए इतनी लॉन्ग वीडियो इस साइड पर नेक की डाली है कि देखें इस वक्त मैं गले को कैसे बिठा रही हूँ। ये देखें मैंने किस तरीके से उधर से सीधा लिया था, सीध की निशान पे मैंने अपनी पट्टी को सीधा करके सिलाई लगाते हुए आई थी। अभी मैं ऊपर की जानिब जब आ रही हूँ उसको शेप वी का किस तरीके से दूंगी और वहाँ मैं इसको इधर रोक दूँ, जब मैं इसकी सिलाई रोकूंगी तो वहाँ मैं बटन लगाने के लिए इसको छोड़ लगाऊंगी। ये देखिए इस तरीके से मैं इसको शेप देती जा रही हूँ। आप इसको दोनों तरफ से अपना कपड़ा देखें कि ये आ कहाँ से रहा है और ये कितना हो रहा है, बिल्कुल लाइट हैंड से कि ये हमारा शेप बन रहा है। ये देखिए जहाँ हमारी कटिंग थी, जहाँ तक कि हमारा सीधे कटिंग मैंने ली हुई थी नेक की एट इंच के बाद से मैंने वहाँ तक के इसको लॉक कर दिया है। ये देखें आप बिल्कुल फिनिशिंग के साथ आपके सामने ही नेक ही देखें, पर इसमें पीछे से भी गंदगी नहीं है। इसको दिखाने का मकसद या आपके लिए इतनी डिटेल वीडियो बनाने का मकसद ये है कि ये देखें। और इसको जब ये हमारे ये एक्स्ट्रा में इसको इधर से सुई धागे की मदद से इसको तुरपाई कर लेंगे कि ताकि ये अंदर से कपड़ा भी नहीं निकले। और इधर फिर हम चटकनी का जो बटन है हमारा गला जहाँ तक कि फ़िक्स हो रहा है वहाँ हम इधर बटन या हुक कुछ भी आप यूज़ कर सकते हैं, मशीन वाले बटन लगा सकते हैं, आप यहाँ पर कांच बटन भी करवा सकते हैं। ये देखें वील बगैर प्रेस के, ये मेरे को दिखाने का मकसद सिर्फ आपको ये था कि मैं देखें बगैर प्रेस के, ये नहीं कि मैंने आपको वीडियो इधर से रोकी फिर प्रेस करी, नहीं, आपके सामने। और ये देखें किस तरीके से ये मेरी फ़्रॉक रेडी है, इसका फाइनल लुक। Thank you.